घर की आॉरत कहते हैं ना घर दीवारों से नहीं उसकी अंदर रहने वाले लोगों से बनता है लेकिन क्या हो जब घर की लोग ऐसे हो? सारा दिन खाती रहती हो, सोती रहती हो, कोई काम नहीं है तुमारे पास ओपर से बहु के आ जाने के बाद तो तुम और निकमी हो गई हो दिखावे के लिए हाथ में माला पकड ली है, बाकी कोई काम नहीं करती अरे कैसी बात कर रहे हैं? अब तो बहु आ गई है, अब तो मेरी बे इज़ती करना बंद कर दीजिए जैसे तैसे मेरी तो जिन्दगी कट गई, गालिया खा खा कर, अरे उस बिचारी को तो छोड़ देजिए तब ही बेटे के जोर-जोर से चिलाने की आवास आती है कहता ना तुमसे रिजाइन कर दो, क्यो नहीं किया? और ये पर्स लटका कर कहा निकली? चलो कामरे में, काम करो घर का बहु बेटे की लड़ाय सुनकर सा ससुर बाहर आ जाते हैं सामने खड़ी होती है नई नवेली बहु रीमा देख लीजिए मा जी, शादी से पहले तो मेरे मा पापा के सामने कहा था कि शादी की बाद नौकरी करने देंगे लेकिन अब क्या कह रहे हैं? तो तुम मा जी को क्यों बोल रहे हैं बहु? तब उसका मन रहा होगा, आप नहीं है पर पिता जी, उसकी मन से मेरा करियर तो नहीं चल सकता ना? ससुर को बहु की बाद पर गुसा आ जाता है वो बेटी की तरफ देखता है पापा से जबान लडाती है, रुक! ये बोलकर वो पत्नी को खीच कर कमरे में ले जाता है और बंद कर देता है ये सब देख कर सास दुखी हो जाती है पत्नी के जाने के बाद सास बेटी से कहती है देख बेटा, अब जमाना कुछ और है तेरे पिता ने घर में औरतों की कद्र नहीं की लेकिन तू ऐसा ना बन शेहर की समझदार पड़ी लिखी लड़की से शादी की है तुने उसका खयाल रखा कर तमीज से पेश आया कर जा, बहु को कमरे से बाहर लिया आमको बेटा बाहर जाता है कि सास, चाए और बिस्कुट लीकर बहु की कमरे में जाती है बहु बेटा ये ले, चाए पी ले रो रोकर कैसी शकल बना ली है बेटा माजी ये कैसे लोग हैं, आप कैसे मैनेज कर रही हैं ऐसे थुणी नहोता है माजी घर की औरतों को तो पिता जी और ये इनसान समझती नहीं क्या करू बेटा, मैंने तो जैसे तैसे सह लिया लेकिन तू ना सैना दोनों बात करी रहे थे कि सुसुरा जाते हैं अच्छा, तो अब बहु को भड़का रही हो बहुत दिन हो गए मार खाए अब क्या बहु के सामने खाओगे जाओ यहां से और जरुरत नहीं है ज्यादा इस लड़की को सर पर चड़ाने की समझी बहु को सुसुर की बात पर गुस्सा आ जाता है लेकिन वो कुछ नहीं कहती आए दिन बहु देखती है कि कैसे उसकी सास और उसकी साथ उसका सुसुर और पती गंदा व्यावार करते हैं फिर एक दिन ये क्या बनाया है खाना बनाना नहीं आता क्या ये बोलकर वो खाने की बरी सारी ठाली फेंक देता है और बिटा कोई बात नहीं शान्त हो जा मैं अभी बाहर से कुछ मंगवा देता हूँ हाँ बाबा ओर्डर करिए ऐसे खाने से तो पेट भरने से रहा बिसे खाना तुमको बनाना आता नहीं और बाहर जाकर नौकरी करना चाहती हो अरा तुम जैसे को तो पूछते भी नहीं है बाहर बहु को पती की बात पर गुस्ता आता है तब ही सास पूल पड़ती है तेरे से ज़्यादा पढ़ी लिखी है वो तो तुने इसे कहा था कि तुमकरी करने देगा तो तुछ से शादी कर ली वनना नहीं करवाते इसके माबाब तुछ से शादी इसकी और कमाती भी ये तेरे जितना ही है बेटा बहु हैरान रह जाती है कि जो सास खुद के लिए एक बार भी खड़ी नहीं हुई वो उसके लिए बेटे को भी भला बुरा सुना रही है उसकी नजर में सास की इज़्जत और बढ़ जाती है वो सास को देख कर ये सब सोची रही थी कि उसकी कान में एक जो चांटे की आवाज आती है किसको मार पड़ी वो देखी रही होती है कि उसकी नजर जमीन पर बैठी सास पर पड़ती है अभी तो धीरे से मारा फिर जबान खोली ना तो ऐसा मारूंगा कि कान के पड़ते भड़ जाएंगे सास रो रही थी बेटा और पती वहाँ से चली जाते है पिता जी अच्छा किया मा को जोर का चांटा लगा कर आगे से जबान खोलने से पहले चार बार सोचेंगी बड़ी आई दोनों हस्ते वह वहाँ से निकल जाते हैं बहु सास को उछाती है और पानी देती है मैने ये दिन रोज देखे हैं बहु लेकिन तू नहीं सैना तू अपना जीवन अपने अनुसार जीना शादी के वक्त मैने तेरी मा से बात करने की कोशिश की थी उन्हें बताया था लेकिन वो नहीं मानी बहु सास को पकड़ कर रोने लगती है वो इसलिए नहीं मानी क्योंकि वो मेरी सगी मा नहीं है माजी जिस तर से आप मेरे लिए खड़ी हुई है न मेरी मा भी नहीं हुई बेटा में तेरा भला जाती हूँ तु नौकरी इस घर में रहकर तो नहीं कर पाएगी एक काम कर इस घर से चली जा पैसे कमा और खुश रह माजी हो सकता है कल तक मैं आपकी इस फैसली को मान जाती लेकिन आज नहीं माजी आप यहाँ इस नर्क को जेले और मैं आपको छूड़ कर चली जाओ नहीं कभी नहीं अगले रोस सुनिए वो क्या है न मुझे कुछ कपड़े और गहनों की जरूरत है तो जरा पैसे दीजिये न अब आप घर के मर्द हो तो पैसे तो आपसे ही मांगूंगे न बुरा तो नहीं लग रहा न आपको नहीं नहीं बुरा क्यों लगेगा यलो कार्ड काल लेना शॉपिंग अगले रोस बिजली का बिल आया है दस जार का भर दीजिएगा इतना बिल कैसे आ गया बेटा वो क्या है ना सारा दिन बहु घर में रहती है तो कामरे में एसी और टीवी चलता रहता है अब कम से कम बाहर जाए तो चार पैसे कमा कर लाए लेकिन हम लगों को थोड़ी ना औरत की कमाई खानी है वो तो मार दे करता है ना पती पर्स देखता है और फिर हामा ठीक बोड़ रही हो खेट चलता हूँ आफिस का वक्त हो गया है पती आफिस से पिता को फोन करता है पापा घर के खर्चे तो बढ़ती ही जा रहे है उपर से महंगा है आप देख रहे है मैं सोच रहा हूँ क्यों ना मीना को नौकरी के लिए अहां कर दूँ चार पैसे ही लाएगी ना घर में वो तो तू ठीक बोल रहा है लेकिन यह औरत की जात कल को चार पैसे कमाने लगे तो यह नहीं के सर पर चड़कर नाचे हाँ पिता जी बात तो सही है वो तो आप है जो मा को मुठी में रखा है वारना मेरी वाली तो खेर सोचते है इस बार में शाम को पूरा परिवार साथ बैठा होता है वो कल पनीर की सबजी बनानी है तो थोड़े पैसे दे कर जाना और हाँ किर्तन भी रखा है संडे को उसके लिए सामान की लिष्ट बना दी है ले आना पापा को दे दो वो ले आएंगे अर अब पापा कहा से ले आएंगे मेरे पास नहीं है पैसे वैसे लो पैसे ही नहीं है मेरे पापा की जीब तो हमेशा नोटों से भरी रहती है बेटा लक्ष्मी को जो पूछता है ना उसके पास लक्ष्मी रहती है जो घर की औरतों को मारे, पीटे, वह भला कैसे लक्षमी का लाब ले सकता है वह वह क्या बात है, तो जबान खुल रही है तुमारी लगता है भूल गई पुरानी मार और डाट, क्या हाँ माजी शान्त हो जाएए, मैं नहीं देख सकती आपको मार खाता और फिर हो सकता है कि मैं आपको बचाने आऊँ तो ये भी मुझे मारे ठीक है बगू, मैं कुछ नहीं कहती, तु ये लिस्ट बस दे दे, मैं चली आराम करने फिर अगले रोज सुनिये जी, वो माई की जाना है, वो क्या है न, शादी की बात से गई नहीं तो ट्रेन की टिकेट बुक करवा दे न, तो मैं भी तो साथ जाऊंगा न, तुमारे तो ठीक है फिर फ्लाइट की ही टिकेट करवा दीजे, वो कहना अच्छा थोड़ी न लगता है आप पहली बार मेरे साथ जा रहे हो और हम ट्रेन से चले, ठीक है न पती ओफिस जाता है, चाहां उसका दोस्त कहता है अरे क्या हो गया यार, परिशान सा दिख रहा है, तेरी तो नहीं-नहीं शादी हुई है भाभी परिशान गर रही है क्या अरे नहीं यार, तू तो जानता है थोड़ी सी कमाई में घर चलाना मुश्किल हो रहा है तू कैसे मैनेज करता है, यार, कैसे क्या यार, तू जानता है ना मेरी बीवी रिया को वो टीचर है, फिर गर में टुशन करती है, साथ में बच्चे भी पढ़ लेते है यार गर नाम की गाड़ी दोनों पईयों के साथ चलने से ही चलती है वो भी कमाती है और मैं भी और चल रहा है गर बस पती को दोस्त की बात समझ में आती है लिकिन पिता का ज्यान कैसे भूल सकता था भई यी कल को सर पर चड़कन नाचने लगी तो शाम को घर आता है जहां उसकी बुवा और उसका बीटा बेठे होते है अरे आ गया लल्ला कैसा थका थका से लग रहा है सब ठीक है ना नमस्ति बुवा कैसे आना हुआ कैसा है रमेश भाई को तो भाई की याद ही नहीं आती अरे नहीं नहीं भाईया याद नहीं आती तो यहां कैसे आता यह लीजिय मेरी शादी का काड ज़रूर आना पती काड खुलता है डॉक्तर रश्मी अरे वा तेरी होने वाली बीबी डॉक्तर है और क्या भया आपकी बीबी इंजीनियर तो मेरी डॉक्तर तबी वहाँ सास आ जाती है अरे जब घर में ही बिठाना है बिचारी को तो का है का इंजीनियर है तो काम वाली ही घर का काम करती है और आ रहा हूँ इतनी पड़ी लिखी लड़की को घर पर क्यों बिठा रखा है अरे बहु कहीं जोला चाप टिगरी तो नहीं लेकर आई है पत्नी की बुराई सुनकर पत्ती को गुसा आता है नई बुआ युनिवरसिटी टॉपर है मेरी मिना और हम बड़ी कंपनी में काम भी करती है बस शादी के बाद कुछ महिनों की छुट्टी ली थी अगले अफते से आफिस शुरू हो जाएगा क्यों मिना तब ही ससुरा आ ज पिता की बाद पुरी नहीं हुई कि बेटा सर पर चड़ने का हक है उसका पापा पत्नी है वो मेरी यानि मेरे घर की रानी और रानिया तो सर का ताज होती है क्यों मिना मिना पती की बाद सुनकर शर्मा जाती है वा बेटा तू सही समय में समझ गया कि औरतों की इज़त करने वाले घर में शांती और लक्ष्मी का वास होता है झाल जा झाल जा झाल झाल